साल 2016 का वक्त था, मोहन यादव भारतीय जनता पार्टी के विधायक थे। किसी को उस वक्त पर अंदाजा नहीं था कि मोहन यादव नाम का कोई विधायक आगे चलकर राज्य का मुख्यमंत्री बन जाएगा। और उस वक्त पर उज्जैन महाकुंभ का आयोजन हुआ था। वहां पर एक बाबा आए थे, बाबा से जाकर मोहन यादव ने आशीर्वाद लिया था और उस बाबा ने 2016 में मोहन यादव को कहा था कि चिंता मत करो, तुमको मुख्यमंत्री बनना है, तुम मुख्यमंत्री बनोगे। अब साल 2016 की उस पुरानी कहानी को याद की जा रही है। बाबा के बारे में बताया जा रहा है कि आखिरकार वो प्रतापी बाबा कौन थे जिन्होंने साल 2016 में मोहन यादव को आशीर्वाद देते हुए कहा था कि तुम तो मुख्यमंत्री बनोगे। यही कहानी आपको आगे हम बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
छपरा के मशहूर मेंस कलेक्शन स्टोर तंजीब अब पटना में आपके लिए लाए हैं बंधन। बंधन लेकर आया है बेहतरीन डिजाइन और टॉप क्वालिटी का कुर्ता पैजामा, शेरवानी बंडी और कोट पैंट जैसे पूरे एक्सक्लूसिव मेंस वेयर कलेक्शन। तो इस शादी सीजन आप जाएं बंधन, जो स्थित है पटना सिटी के आठ नंबर चौक, सब्जी बाजार, नियर पटना साहिब स्टेशन। अन्य जानकारी और फोन नंबर आपकी स्क्रीन पर उपलब्ध है।
साल 2013 में मोहन यादव बीजेपी के विधायक बन चुके थे। विधानसभा का, का, का नाम था उज्जैन दक्षिण विधानसभा। साल 2013 के बाद साल 2018, साल 2018 के बाद साल 2023, अब मोहन यादव 2023 में भी विधायक बने। लेकिन 2013 में विधायक बनने के बाद साल 2016 का एक वक्त आता है जब उज्जैन महाकुंभ का आयोजन हुआ था। मध्य प्रदेश की सरकार ने भव्य आयोजन किया था। बताया जाता है कि उसी दौरान वहां पर राम नाम जप महायज्ञ कराने के लिए एक बाबा आए थे जिनको नेपाली बाबा कहा जाता है। नेपाली बाबा के उस यज्ञ के मुख्य यजमान बने थे मोहन यादव। मोहन यादव ने महायज्ञ को संपन्न कराया। मोहन यादव यादव वहां पर मुख्य यजमान बनकर भगवान का सेवा करते रहे और अंततः जब आशीर्वाद लेने नेपाली बाबा के पास गए तब नेपाली बाबा ने आशीर्वाद देते हुए मोहन यादव को कहा था कि चिंता मत करो, तुमको मुख्यमंत्री बनना है, तुम मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बनोगे। मोहन यादव को भी उस वक्त पर अंदाजा नहीं था कि बाबा जो बात कह रहे हैं वो कभी भी सच साबित हो सकता है, क्योंकि अगर वाकई में बात की जाए तो मोहन यादव के बारे में हम या आप कोई भी आदमी ना जानता था, ना कोई चर्चा चल रही थी कि वो CM बनेंगे। लेकिन आखिरकार अंततः जब वो मुख्यमंत्री बनाए जाने के उनके नाम का ऐलान हुआ तब वहां पर सबकी आंखें चमक उठी।
अब मोहन यादव की यह 2016 की कहानी इस वक्त पर लोग बता रहे हैं कि कैसे नेपाली बाबा ने उनको आशीर्वाद दिया था, जिस पर किसी को विश्वास नहीं था, लेकिन नेपाली बाबा का आशीर्वाद साल 2023 में पूरा हुआ और उनके शिष्य के नाम का ऐलान राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर किया गया। अब साल 2016 में जिस बाबा ने आशीर्वाद दिया था, वहां पर उनसे बेहद जुड़ाव रहा है मोहन यादव का। अब जान लीजिए कैसे, तो जो मोहन यादव हैं वो मोहन यादव स्वामी आत्मानंद दास के शिष्य हैं। अब स्वामी आत्मानंद दास का आश्रम अयोध्या में है, मतलब कि मोहन यादव का आध्यात्म की दुनिया से, बाबा लोगों से जुड़ाव बेहद पहले से है। बाकी साल 2016 की यह कहानी थी, तो हमने सोचा कि आप तक कहानी पहुंचाई जाए। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी आएगी सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।